बहुत से लोग बिब्लिकल हिब्रू सीखना चाहते हैं लेकिन उन्हें यह बहुत मुश्किलिया डरावना लगता है और वे बहुत दूर जाने से पहले ही हार मान लेते हैं और कुछ छात्र जो प्रगती करते भी हैं वे बाद में संगर्श करते हैं जो उन्होंने सीखा है उसका उप्योग करने के लिए यहां समस्या यह है दुनिया में अधिकान्ष लोगों को एक पाठे पुस्तक का उपयोग करके और बहुत सारे नियमों को याद करके एक भाशा सीखने के लिए डिजाइन नहीं किया गया है इसके बजाए हम अनुभव करके एक भाशा सीखते हैं इसे सुनकर और बोलकर हर किसी के पास अपनी मात्र भाशा को बच्चों की तरह सीख कर बोलने के लिए सभाविक रूप से एक भाशा सीखने की शम्ता है इसके बारे में सोचे जब आप बच्चे थे तो आपके माता पिता ने आपको वर्ण माला और व्याकरण सिखाना शुरू नहीं किया था उन्होंने बस आपसे बात की आपने सुना और फिर थोड़ा थोड़ा करके समझना और बोलना शुरू किया तब आप वर्ण माला के लिए तयार थे हमारे निशुर्क वीडियो आपको सीखने के इस प्राग्रितिक गहराई से सिखाने वाली शैली का अनुभव करने में मदद करते हैं जितना अधिक आप देखते हैं उतना ही आप अपनी समझ का निर्मान करेंगे किसी भाषा को सीखने का यह स्वभावित तरीका समय के साथ अधिक सुखद और अधिक प्रभावी है क्योंकि बिब्लिकल हिब्रु की आवास और व्याकरन के दोहराव और उप्योग के माध्यम से भाषा आपको लंबे समय के लिए अच्छे से याद हो जाएगी हमारे वीडियो के माध्यम से कुछ शब्दावली और व्याकरन को साच रूप से सीखने के बाद आप हिब्रु वनमाला से धीमे धीमे परिचित होंगे और अन्त अथा पढ़ना सीख सकते हैं हम बाइबल के अनुवादक और दुनिया भर के चर्च को बिब्लिकल हिब्रु सीखने और शास्त्रों के बारे में उनकी समझ विक्सित करने में मदद करने के लिए इस मुफ्द वीडियो कोर्स का निर्मान कर रहे हैं आपने हमारे निशुनक वीडियो में हिब्रु के अलावा अंग्रेजी या किसी अन्ने भाषा को नहीं सुना है इसलिए कोई भी सीख सकता है हमारा लक्षे व्याकरन के नियमों और शब्दावली की सूचियों को याद रखने के बजाए आपको एक जीवित भाषा के रूप में हिब्रु का अनुभव करने में मदद करना है और आपको उस तक की अविशक्ता नहीं है अगर आपको पहले थोड़ी अरूची महसूस हो तो हैरान नहूं यह सामान्य है आप शायद फिर से एक बच्चे की तरह महसूस करेंगे यह अनुमान लगाने की कोशिश करेंगे कि क्या चल रहा है कभी कभी यह कई विशकों को असहज महसूस कराता है लेकिन यह सीखने का हिस्सा है बस आनंद ले यदि आप बार बार वीडियो देखते हैं तो आपको लगता है कि सन रशनाएं और आवाजें आपका हिस्सा बनना शुरू कर चुकी हैं जितना अधिक आप इसे देखेंग उतना ही आप भाशा सीखने के व्यवारिक मुल्य को देखना शुरू करेंगे आपको आश्चरे होगा कि आपने केवल कुछ वीडियो के बाद कितना सीखा है यदि आप पहली बार में सभी शब्दावली याद नहीं कर सकते तो चिंता मत करो बस आराम करें और वीडियो को फिर से देखें आप भविश्य के वीडियो में बार-बार शब्दावली सुनते रहेंगे इसलिए इसे पहली बार याद करने के लिए तनाव की अविशकता नहीं है इसके अलावा पाटों को क्रम में देखना सुनिश्चित करें जो विवरन में लिंक की गई प्ले तो आप किसका इंतजार कर रहे हैं हमारे चैनल की सदस्यता ले और हिब्रू बाइबल की भाशा सीखना शुरू करें प्रिप्या अन्य देशों के दोस्तों के साथ इस मुफ्त शिक्षन को साजा करने में हमारी साहता करें जो हिब्रू सीखने में रूची रखते हैं और हम हमारे लिए प्रात्ना करते रहें क्योंकि हम आपके लिए और अधिक मुफ्त वीडियो बनाते रहेंगे जो आपको भाषा सीखने में मदद करते हैं ताकि आप इसकी सुन्दर मूल भाषा में पीश्वर के शब्द का आनन नुभव कर सके शालोम झालोम